नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक बदायू में डबल मुर्डर के आरूपी जावेद ने सरेंडर कर दिया है बरेली के बारादरी थाने के सेटलाइट चौकी में सरेंडर करने जावेद पहुंचा आरोपी जावेद ने कहा कि हत्या की जानकारी मिलते ही वो डर कर दिल्ली भाग गया था जो किया वो साजित ने किया मैंने दोश हूँ मैंने कुछ नहीं किया बदायू पुलिस को जावेद की तालाश थी घटना के बाद से वो फराट चल रहा था पुलिस ने जावेद पर 25,000 रुपए का इनाम घोशित किया था तो बदायू में डबल मर्डर से जुड़ा मामला दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर कर दिया जावेद ने बरेली में सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि मैं निर्दोश हूँ जो भी किया साजित ने किया और हत्या के बाद वो डर गया था इसलिए दिल्ली भाग गया था और अब जावेद ने बरेली में सरेंडर कर दिया पुलिस को जावेद की तलाश थी, दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर किया है और बरेली उसने सरेंडर किया है बदाईू में दो बच्चों की निर्मम हत्या करने के बाद आरोपी साजिद जो भागा था पुलिस एंकाउंटर में मारा गया, बताया जा रहा है कि जावेद भी उसके साथ था बाइक पर उसको बैठा कर लाया था और वो तबी से फरार था, पुलिस उसकी तलाश कर रही थी, जावेद ने सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि हत्या, साजिद ने की, जो किया उसने किया, मुझे इसके सूचना बाद में मिली और इसी लिए मैं डर कर भाग गया मैं तुरंट बहां से आया वदाईउं के लिए, बहां पब्लिक बहुत थी, मैं सीधा दिल्ली बाग गया, मैं दिल्ली से सूथी बरेली सूथी मेरे पास रिकॉर्डिंग है काही लोगों की, जहां सो मेरे पास फोन आया कि तुमारे भाई ने ये काइंड कर दिया है सूथी मेरे पास रिकॉर्डिंग है काही लोगों की, जहां सो मेरे पास फोन आया कि तुमारे भाई ने ये काइंड कर दिया है अधिया है नहीं जहां आया है मैं एक बात बताओं, सुनो मेरे बाताओं बात सुनो तुम अभी जैसे कहने है पाई पुलिस के लिए दिया रिखिए इस दोहरे हत्याकान का जो दूसरा अरोपी था जावित आप आरोपी सावित का भाई उसके वे अफ्तारी आज जन्पदी पुलिस के दौरा की गई है उसके दौरा पुलिस के दबाओ और जो उसके इनाम कराए गया था उसके दबाओ में उसने आज बरेली में बारादरी थाने की जो सेटलाइट चौकी वाँंस में आतन समर्पन किया था और अपना एक वीडियो गी उसमें वाइरल कर दिया यह था जब इस वीडियो की सुचना मिली हमने सुचना को पुष्ट किया और अधिकारी में उसे वारता करने के बाद अब हमारी टीम उसको ले करके वापसारी यहां उसे पोस्ताश करके अग्री मतित्थों का पता लगाए जाएगा तो पहली बार क्यामरे पर बोला है आरोपी जावेद अपनी सफाई में उसने कहा कि मुझे हत्या की जानकारी नहीं थी जैसे ही पता चली मैं डर कर दिल्ली भागा सीद्याब आपको लिए चलते हैं हमारे सयोगी चितरंजन हमारे साथ जुड़ गए है चितरंजन जावेद जिसके तलाश पुलिस को थी उसने खुद ही बरेली जाकर सरेंडर कर दिया और उसका ये कहना है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी बाद में जानकारी हुई और उसके बाद वो डर करके भाग गया पुलिस अभी तक जावेद की क्या भूमी का देख पाई है इस पूरे निशन्स हत्याकाण में मेरे भाई ने दो बच्चों की मौत के घाट उतार दिया है उसके बाद मैं दिल्ली भाग गया था और मुझे भी एंकाउंटर का डर था मुझे भी पुलिस का डर था चुकि कानून का राज है इसी को लेका वो सैटलाइट पहुचा बरेली के बारा धरी ताना चेतर में और उसने एक वीडियो उसका वाइरल होने लगा तब जाके बदाईयों पुलिस जागी और उसके बाद उस आरोपी को बारा धरी से ग्रफसारी हुई है और अभी बरेली की सिविल लाइन में उसको रखा गया है वहाँ बरेली की पुलिस कुशाज कर रही है बदाईयों की टी पुलिस से कड़ी जोडने का प्यास करेगी कि इस पूरे घर्फसारी में क्या आरोप था उसका वहीं आपको पता दे माने सीदे सीदे आरोप लगाया है इस पूरी हत्याकान में किसी ने साजिस रची है और उनके बच्चों की हत्या कराई है और उसमें हो सकता है कि किसी न तो बिल्कुल यहां पर एक बड़ा आरोप बच्चों की माने लगाया है और वो ही आशनका जतारी है कि हो सकता है किसी ने बच्चों की हत्या जावेद और साजिद के माध्यम से करवाई हो मतलब यह मामरा सुपारी किलिंग जैसा भी हो सकता है यह मा का आरोप है और दूसरी तरफ पुलिस अभी तक जानकारी दे रही है इस पूरे मामले में क्योंकि लगातार जावेद और साजिद के घरवाले कह रहे हैं कि जावेद को कोई जानकारी नहीं थी वो तो घर पर था शाम साथ बजे तक वो घर पर था और उसके बाद वो वहां से भागा है देखे इस मामले में स्सपी का ब्यां सामने आया है और स्सपी का कहना है कि जैसे ही यह वीडियो वाइरल होने लगा तब पुलिस को इस बात की जानकारी हुई कि ये जो बदाईयों में जो दो हत्या गांड हुए थे उसमें जावेद का नाम है और ये वही जावेद है जो बदाईयों में नामजदगी हुई है तो पुलिस ने इस बात की तहट की ताक तक पहुची और उसके बाद ये पता चला कि ये वही जावेद है अब बदाईयों पुलिस परेली के लिए रवाना हो गंटे में पहुंचने के बाद अब आरोपी की ग्रफतारी होगी और उसके बाद मुस्तांच की जाएगी बिल्कुल तो यहां से रवाना हो चुकी है पुलिस बदायू से बरेली के लिए और जावेद को वहीं से लाय जाएगा लेकिन जावेद के आपर आकर अपनी सफाई देता हुआ नजर आ रहा है पहचान पत्र भी दिखा रहा है और वो यह दावा कर रहा है कि कुछ फोन रिकॉर्डिंग्स भी उसके पास में है जिनके माध्यम से प्रूव हो सकता है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी अपनी सफाई में क्या बाते कहीं है जावेद ने जावेद ने साफ साफ इस बात को कहा है कि मैं डर के मारे बदाइउं खोंड कर दिल्ली भाग गया था और मुझे खोंड से सूचना मिली कि मेरे भाई साजित दोनों बच्चों को मौझ के घाट पार दिया और उसको इस बात का एंकाउंटर का डर लगने लगा उसी पाद आरोपी जो जावेद है वो वहां से दिल्ली से भाग कर वरेली पहुचा और वरेली में जब उसको पकड़ा गया तब इस बात की जानकारी मिली कि वही जावेद है तब बारा धरी पुलिस ने उसको सेटलार्ट से पकड़ा और ठाने ले गई और बदाइउं पुलिस को वो लगातार जावेद की तलाट करें थी और जावेद नहीं मिलना था वहीं जब ये वीडियो वारेल हुआ है तब जावेद की ग्रफतारी हो पाई है अब सीजिम कोट में आरोपी जावेद की मुस्ताच की जाएगी वहां कोट में ले जाया जाएगा और कोट में उससे रिमांड मांगी जाएगी कि कम से कम 14 दिन की पुलिस उसको रिमांड दे। और हाथ पैर पर ताबर तोड़ बार किये। तथे सुनकर किसी की भी रूह काम जाए। अहान के शरीर पर 9 जगा निशान हैं। आयूश राहान पर कुल 23 वार साजिद ने किये। ये सब कुछ गला रेटने के बाद उसने किया।